कृषि कानूनों के विरोध में किसानों ने 8 दिसंबर को भारत बंद का ऐलान किया है। इसी को देखते हुए हरियाणा पुलिस भी पूरी तरह से अलर्ट है। इस पर हरियाणा के डीजीपी मनोज यादव से हमारे सहयोगी चंद्रशेखर धरनी ने खास बातचीत की।
आठ दिसंबर को भारत बंद है और भारत बंद को लेकर हरियाणा पुलिस की क्या तैयारी है, किस प्रकार से कानून व्यवस्था पर नजर हरियाणा पुलिस रखेगी और क्या क्या व्यवस्था रहेगी ताकि अराजक तत्व हावी ना हो पाए और क्या व्यवस्था पुलिस की तरफ से पूरी बातचीत करने के लिए हमारे साथ एम एच वन से एक्सक्लूसिवली बातचीत के लिए हरियाणा के डीजीपी मनोज यादव जी इस वक्त हैं, बातचीत करेंगे यादव साहब से। यादव साहब, आपका स्वागत है।
नमस्कार, मैं आपके एम एच वन के सभी दर्शकों को अपना प्रणाम करता हूं और आपको भी।
आ, सर, सबसे पहले यही जानकारी लेंगे कि आठ तारीख का भारत बंद पुलिस के लिए निसंदेह बड़ी चुनौती, कोरोना काल चल रहा है, वैसे भी चुनौती है, तो क्या व्यवस्था की है ताकि सब कुछ शांतिपूर्ण रहे?
देखिए, कोरोना काल का तो हमारे को खतरा है ही, क्योंकि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो लोगों के टच में आते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि फार्मर्स के संगठनों ने कल देशव्यापी भारत बंद का ऐलान किया है, जो हरियाणा में भी अप्लाई होगा। हरियाणा में हम लोगों ने पहले से ही जो आयोजक हैं इस बंद के, उनसे संपर्क साधा है, उनके साथ एक हमने राब्ता, एक ताल्लुक कायम किया है और उनसे अपील की है कि इसको शांतिपूर्ण ढंग से ही संपन्न किया जाए। हम उनसे पता कर रहे हैं कि किस तरह से वो इस बंद को लागू करेंगे ताकि संवेदनशील स्थानों पर पर्याप्त पुलिस बल हम लगाएं और ये इंश्योर करें कि आम जनता को जो होने वाली असुविधा कम से कम हो और कहीं हिंसा ना हो।
सर, ऐसे क्षेत्र कौन कौन से हैं जो आपको अभी तक इनपुट मिला हो कि संवेदनशील है?
जैसा कि आप जानते हैं, जिन जिलों में जो आंदोलनकारी जो संगठन है वो सक्रिय हैं, जैसे कि कुरुक्षेत्र है, अंबाला, कैथल, जींद, रोहतक जिला, फतेहाबाद जिला, सरसा जिला विशेष तौर पे ज़्यादा संवेदनशील रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो किसान संगठन है और उनकी जो नेतृत्व है वो काफ़ी सक्रिय है।
सर, अतिरिक्त सुरक्षा बलों की बात करें तो केंद्र से कितने मुहैया करवाए गए हैं?
जब आपको मालूम है कि 25, 26 और 27 में भारी संख्या में पंजाब से किसानों ने प्रवेश किया हरियाणा में, और इस समय उन्होंने जो दिल्ली में हमारा नेशनल हाईवे 44 पे <clears throat> कुंडली में और नेशनल हाईवे 9 पे टीकरी बॉर्डर पे डेरा डाला हुआ है, तो वो इस समय सबसे ज़्यादा संवेदनशील है, क्योंकि हज़ारों किसान, माताएं, बच्चे और युवा वहाँ पे एक सड़क के ऊपर खुले आसमान के नीचे हैं और वहाँ पे स्थिति विशेष रूप से संवेदनशील है। हमने वहाँ पे केंद्र सरकार से तेरह कंपनी ली है, नौ कंपनी हमने आरएएफ की ली है और चार कंपनी अन्य पैरामिलिट्री फोर्सेस की, ताकि कानून व्यवस्था बनाने में राज्य सरकार के बलों को मदद मिल सके।
सर, ड्रोन्स की क्या मदद ली जा सकती है कल?
देखिए, ये चूंकि आपको मालूम है कि जो वहाँ पे ड्रोन जो हैं पुलिस के बड़े सहायक हैं, क्योंकि किसी भी बड़ी क्राउड को मैनेज करने में और इससे जो लोग एजिटेट करते हैं, यानी जो आंदोलनकारियों को भी थोड़ा डर लगता है क्योंकि उनकी फोटोग्राफी आ जाती है, उनकी हर हरकत आ जाती है, तो लॉ एंड ऑर्डर में हमारे सभी ज़िलों के पास ड्रोन मुहैया कराए गए हैं और उनका इस्तेमाल भी होगा।
सर, असेंशियल सर्विसेज की बात की जाए या इंटरनेट की बात की जाए तो क्या इंटरनेट बंद होने के कोई आदेश अभी तक हुए हैं, कोई संभावना है?
नहीं, देखिए, ये तो अभी तक तो कोई ऐसा विचार नहीं है, क्योंकि हमें पूरी उम्मीद है, विश्वास है कि कल का जो बंद है वो शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न होगा। और एक इंटरनेट अब असेंशियल सर्विस हो गई है, उससे लोगों को बहुत असुविधा होती है क्योंकि बैंकिंग, डॉक्टरी, सरकारी सेवाएं सभी इंटरनेट से चलती हैं, तो एक बहुत बड़ा फैसला है, उसकी आवश्यकता नहीं है। इसके अतिरिक्त जो हमारी चिकित्सा व्यवस्था है, जो हमारी पानी और बिजली की सप्लाई है, इसको ज़रूर हर हालत में मेंटेन किया जाएगा।
सर, एक सवाल मैं कोरोना काल का जरूर लूंगा। कोरोना काल से पुलिस ने लगातार मार्च से लेकर अब तक काफ़ी लंबा संघर्ष किया है। अभी तक पुलिस के ऐसे कितने जवान हैं जो मृत्यु के ग्रास में गए, कितने काबू आए, कितने ठीक हुए और कितना जुर्माना अभी तक वसूला गया?
देखिए, मैं यही कहूँगा कि इस संक्रमण के काल में पुलिस के जवानों ने इस चुनौती भरे माहौल में बहुत ही अदम्य वीरता और साहस का परिचय दिया है। और जब लोग अपने अपने घरों में दुबके हुए थे, वो अपनी ड्यूटी से पीछे नहीं हटे। और जब इस बीमारी के बारे में बहुत कम जानकारी थी और डर बहुत ज़्यादा था, तब भी आपने देखा कि वो नाकों पे, सड़कों पे, चौराहों पे रहे। हमारे गरीब मजदूरों को उनके गंतव्य तक उन्होंने पहुंचाया और उनकी जो कैंप हमने बनाए थे उसमें सेवा भी की। लेकिन इस ड्यूटी को करते में जैसे कि कहा जाता है कि खतरे की राह में है, तो हमारे लगभग 2430 जवान अब तक कोरोना की चपेट में आ चुके हैं, जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं पिछले 9 महीने में, और इनमें से लगभग 2300 बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। 120 लोग अभी भी संक्रमण के शिकार हैं और वो एक्टिव केसेस में हैं और उनका इलाज चल रहा है। और लगभग 12 लोगों की, बहुत ही दुख के साथ मुझे कहना पड़ता है कि हमारे 12 बहादुर साथियों ने कर्तव्य की वेदी पर सर्वोच्च बलिदान किया है और इनको राज्य सरकार ने जो अनाउंसमेंट किया था उसके मुताबिक इनके परिवारों को 30 लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। और मैं उनको सलाम करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ। मेरा दिल आदर से भर जाता है उनके इस बलिदान के प्रति, क्योंकि समाज को सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने ये कुर्बानी दी है।
धन्यवाद सर। तो ये हैं मनोज यादव, डीजीपी हरियाणा के। बहुत सहज और सरल स्वभाव स्वभाव से इन्होंने सारी बातों का जवाब दिया। और जहाँ तक बात है कल के बंद की, बंद को लेकर पुलिस और प्रशासन के द्वारा जो व्यवस्था की जा रही है, जो एरिया संवेदनशील है, वो सब बातें इन्होंने हमें बताई। कैमरामैन जितेंद्र हंस के साथ चंद्रशेखर धरनी, MH One News, Chandigarh.